Hello guys and welcome back again to my channel. कैसे हो आप सब लोग? I hope so आप सब लोग बढ़िया ही होंगे। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं AngleOne के प्लेटफॉर्म से आप option chain देख सकते हो, साथ ही साथ में डेल्टा, थीटा, गामा, वेगा भी जो है ऑप्शंस का आप देख सकते हो। बहुत ही इजी तरीके से जो है आप चेक कर सकते हो। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, वीडियो बहुत ही शॉर्ट होने वाली है, पूरा वीडियो को एंड तक वॉच करें। तो सबसे पहले हमने जो है AngleOne के वेब वर्जन में लॉग इन कर लिया है, जैसे कि अभी यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे सामने जो है nifty का वन डे टाइम फ्रेम में चार्ट दिखाई दे रहा है। प्रीवियस वीडियो में हमने बताया था यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है 22,125 का। एग्जैक्टली हमें यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिला। ब्रेकआउट के बाद आप देख सकते हो अच्छी खासी तेजी हमें nifty में देखने को मिल रही है। ऑल टाइम हाई पे अभी जो है फिलहाल nifty कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका option chain कैसे चेक किया जाता है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे अगर माउस लाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो option chain हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा। इस पे हमें क्लिक करना है। जैसे ही हम इस पे क्लिक करेंगे हमारे सामने यहाँ पे option chain दिखाई देगा। अभी हम nifty का देख रहे हैं, ये जो आप ये साइड देख रहे हो ये कॉल साइड है और ये जो आप देख रहे हो ये वाला सेक्शन ये पुट साइड है। और यहाँ पे आपको OI देखने को मिलेगा। OI यानी कि ओपन इंटरेस्ट होता है। OI change यहाँ पे देखने को मिलेगा, OI change percentage में आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आप जो है लास्ट ट्रेडेड प्राइस LTP बोलते हैं उसे, वो यहाँ पे परसेंटेज में देखने को मिलेगी। यहाँ पे आपको उसकी जो है अमाउंट देखने को मिल जाएगी। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पे देखते हैं जो 22,250 का जो है स्ट्राइक प्राइस हमें यहाँ पे सेंटर में देखने को मिलता है। अभी देखिए अगर से आप यहाँ पे एक एरो का निशान दिया है, इस पे अगर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद ये पूरा पुट साइड का डेटा हमें देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको वॉल्यूम भी देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो डेल्टा, थीटा, गामा और वेगा भी हमें यहाँ से हम सिर्फ और सिर्फ कोई और मतलब कि जैसे कि वेबसाइट पे जाके आपको option chain चेक करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ईजी तरीके से आप डायरेक्टली AngleOne पे ही चेक कर सकते हो। और आपको एक्सपायरी चेंज करने का भी ऑप्शन यहाँ ने ऊपर के साइड में दिया है। अभी यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। अभी ये जो डेटा हमें देखने को मिल रहा है बाईस फरवरी यानी कि कल के दिन का डेटा देखने को मिल रहा है। यहाँ पे एक एरो का निशान दिखाई दे रहा है, उस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे सामने नीचे के साइड में सारे एक्सपायरीज देखने को मिलेंगे। जैसे कि अभी जो है आज 22 तारीख है, नेक्स्ट एक्सपायरी जो है नेक्स्ट थर्सडे को यानी कि 29 फरवरी को होने वाली है, जो कि मंथली एक्सपायरी रहेगी। उस पर अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ का सारा डेटा हमें चेंज होते हुए दिखाई देता है। तो दोस्तों यहाँ पे ये डेटा रीड करके आप जो है ऑप्शंस में कर सकते हो काम, लेकिन मेरा सजेशन ये रहेगा आप चार्ट एनालिसिस पे ज़्यादा फोकस करें, क्योंकि चार्ट जो होता है option chain के हिसाब से बहुत ज़्यादा सुप्रीम होता है, क्योंकि चार्ट पे ही सारी चीज़ें आसानी से समझ में आती है। option chain का डेटा जो है जो है अचानक में कभी भी चेंज होता है, पाँच मिनट दस मिनट में भी ये यहाँ पे कॉल साइड पुट साइड के पोजीशंस चेंज होते हुए दिखाई देते हैं। तो option chain को आप एज अ रेफरेंस करके ही देखें, क्योंकि चार्ट मेन जो है चार्ट ही है। तो चार्ट रीड करना सीख लीजिए, क्योंकि चार्ट रीडिंग स्किल आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि उसमें आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ करने आना चाहिए, कैंडलस्टिक पैटर्न्स आपको समझ में आना चाहिए, चार्ट पैटर्न्स आप सीखना चाहिए, ट्रेंड लाइन कैसे ड्रॉ करते हैं वो आपको समझ में आना चाहिए। तो इन सारे पॉइंट्स पे जो है आप बढ़िया से जो है काम कर सकते हो ऑप्शंस में। तो आपको I hope so यहाँ पे option chain kaise चेक करते हैं, एक्सपायरी कैसे चेंज जो है चेंज कर सकते हैं, चेक करते हैं, और साथ ही साथ में आपको जो है डेल्टा थीटा गामा वेगा कहाँ से चेक करते हैं, ये सारी चीज़ें समझ में आ चुकी होंगी। तो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो जो है सिर्फ सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाई गई है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।